हेलो फ्रेंज आपका हमारे चैनल मल्टी के वेल्ट पर बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं ओंडोर कॉंसेप्ट आईपियो के बारे में ये एक SME आईपियो है हम जानेंगे हर डीटेल इसका सब्सक्रिप्शन स्टेटिस इसका जीमपी जो भी इसकी करें तक न्यू वीडियो की नूटिफिकेशन आपको मिलती रहें तो आएए जानते हैं ओंडोर कॉंसेप्स आईपियो के बारे में सभी टीचेज ये आईपियो ओपन हो चुका है ऑक्टूबर 23 यानि के आज से और ये क्लोज हो जाएगा ऑक्टूबर 27 को ये एक NAC IPO है त ये किसी भी तरह की buy or sell recommendation नहीं है हमारा कोई भी वीडियो किसी भी तरह की buy or sell recommendation नहीं देता है अगर आप share market में invest करना चाहते हैं तो proper research करें या फिर किसी industry expert की सल्हाले या अपने financial advisor को consult करें अगर आप proper research करकर invest करना चाहते हैं तो do your own research properly और तभी stock market में निवेश करें क्योंक से बी से रिजिस्टर नहीं है तो हम किसी भी तरह की buy or sell recommendation अपनी channel पर नहीं देते हैं ये वीडियो सिर्फो सिर्फ एक education purpose से वीडियो आये जानते हैं डीटेल में कि ये company करती क्या है क्या इसकी business activity है तो on-door concepts एक fast growing upcoming omni channel retailer groceries और household essentials की chain है ये majorly first इन्होंने operate किया था भौपाल म मध्यपरदेश में जहां पर इन्होंने अपना पहला store open किया था January 2015 में उसके बाद आज की डेट में इनके 55 stores है टोटल मध्यपरदेश में 55 में 17 जो है वो इनके direct stores है बाकी सब वो franchise model पर work करते हैं आप इनकी mobile app और इनकी website भी चेक कर सकते हैं ये online grocery shopping में भी अवलेबल है तो आई अब जानते हैं बाखी सब details की details इस IPO से related ये IPO स्टार्ट हो चुका है हम अल्रेडी बात कर चुके है October 23rd को close हो जाएक October 27th को इस IPO का size रहेगा 31.18 करोर रुपी total shares जो रहेंगे वो रहेंगे 14,98,800 equity share with the face value of 10 रुपी per equity share IPO का price band fixed है 208 पर NAC SME पर इसकी listing है retail quota अगर आप retail investors हैं तो fixed है 50% of the net offer NNI quota fixed है 50% of the net offer अगर आप retail investors और इस IPO में invest करना चाहते हैं तो आपको minimum एक lot purchase करना होगा जिसमें आपको मिलेंगे total 600 shares तो minimum आपकी investment amount रहेगी 1,24,800 के प्रॉक और maximum भी आप 600 shares ही purchase कर सकते हैं एक lot में और again आपकी maximum investment amount भी अगर आप retail निवेशक हैं तो रहेगी 124,800 रुपी अगर आप small HNI investor हैं तो आपको मिलेंगे 2 lot minimum और total shares मिलेंगे 1200 जिसकी investment value रहेगी 2,49,600 के असपास तो इस IPO की allotment date है November 1st 2023, refunds initiate हो जाएंगे November 2nd को, नहीं होगा IPO, उनके account में credit हो जाएंगे November 3rd को, IPO की listing date रहेगी November 6th तो ये details हुई इस IPO से related, क्या इसकी key dates हैं, कितना आपको invest करना हैं, आईएप जान लेते हैं इसकी company की financial health के बारे में भी तो revenues देखें तो अच्छे revenues हैं, consistent revenues हैं, CAGR अच्छी है और profit after tax भी more or less same है और company के अगर profits की बात की जाएं तो profits भी अगर 2023 में देखें तो 0.06 क्रोर रूपी के आसपास का profit है, इसके अलावा earning per share 56.77 per equity share है, return on network 25.51% net asset value 132.50 per equity share है, इस company के promoters है, NSB BPO Solution Private Limited, Mr. Narendra Singh Bapna, Mr. Pramod Ramdas Ingle, Mrs. Swati Bapna, Mrs. Veshali Ingle इस company के registrar रहेंगे, Big Share Services Private Limited, अगर इसके subscription status की बात करें तो अब तक ये 0.32 times ही subscribe हो पाया है, क्योंकि आज ही इसकी subscription date है, grey market premium जैसे-जैसे 27th October आएगा, तो वैसे-वैसे picture जादा clear हो पाएगी तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया, तो प्लीज हमारे चैनल को like और subscribe करें, for more updates, please press the bell icon, so let's get started with multi-cap wealth.